Hello everyone, welcome to Magnet Brains. My name is Hemant Ubre. स्वागत किया जाता है आपके अपने चैनल Magnet Brains पे, जो प्रोवाइड करता है quality education full course content के साथ। जी हाँ, फुल कोर्स कंटेंट, कुछ भी नहीं छोड़ते सर आप तो, बस आओ बराबर, बिंदास पढ़ेंगे, मजेदार पढ़ेंगे, शानदार पढ़ेंगे। आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल है, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। दोनों पे 100% क्वालिटी एजुकेशन दी जाती है, जिसमें Magnet Brains इंग्लिश मीडियम पे क्लास केजी से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन, जी हां ट्वेल्थ तक की पूरी एजुकेशन, सब कुछ, सारे topic wise NCERT solution, MIQs, MCQs, one shot, crash course, DPP, PYQs और सब कुछ करवाए जाते हैं, कुछ नहीं छोड़ेंगे। जैसे आप देख रहे हैं <coughs> ये तो ठीक है, इंटेक्स भी करवा रहे हैं सर, इंटेक्स भी करवा रहे हैं, और क्या चाहिए? कुछ नहीं। NCERT एग्जाम्पलर तक करवा रहे हैं, और क्या चाहिए सर? कुछ भी नहीं छोड़ा जा रहा है आपको। वहीं Magnet Brains Hindi medium channel, पता है काफी बच्चों को पता है कि हिंदी मीडियम चैनल नहीं है ये वो, तो आप उनको बताइए कि सर वो भी करवाते हैं क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की एजुकेशन, जिसमें दिल्ली बोर्ड और CBSE बोर्ड के साथ चार स्टेट बोर्ड को कवर करते हैं, MP board, UP board, Bihar board और राजस्थान बोर्ड। बढ़िया और शानदार तरीके से, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कहीं पर कोई प्रॉब्लम की बात नहीं होती, बस आप लगे रहो शानदार तरीके से, मजेदार तरीके से और <coughs> लाजवाब तरीके से। जो सेगमेंट इंग्लिश मीडियम में है वो ही सेगमेंट हिंदी मीडियम में करवाया जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, बच्चों को जो सबसे प्रॉब्लम देती है नोट्स, ये भी दे रहे हैं। इसके लिए कुछ नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है, बस उस पर क्लिक करो, आप अपने ई बुक्स, ई नोट्स दोनों उठा ले जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं होने वाली। जी हां, तो सर आज कहां पहुंचे? तो जैसा आपको पता है स्ट्रक्चर ऑफ एटम के इंटेक्स्ट क्वेश्चंस को खत्म कर दिया था, स्ट्रक्चर ऑफ एटम के इंटेक्स्ट क्वेश्चन को खत्म कर दिया था। अब गाड़ी आगे की तरफ है, आगे की तरफ बोले तो sir classification of element, periodicity in properties. मैं आपको कह रहा हूं ना सर, मैं आपको <coughs> बार बार एक ही चीज कहता हूं, NCERT NCERT NCERT, रुको पीछे बताता हूं, NCERT NCERT NCERT. अब NCERT में पता क्या होता है, सिर्फ ये नहीं कि आपने NCERT के कंसेप्ट पढ़ लिया आपका काम हो गया, NCERT के आपने टॉपिक्स पढ़ लिया आपका काम हो गया, नहीं सर, NCERT के अंदर आपको टॉपिक्स पढ़ने पूरे, उसके बाद उसकी एक्सरसाइज सॉल्यूशन करनी है, ठीक है, उसके बाद आपको इंटेक्स्ट सॉल्यूशन करने हैं जो मैं करवा रहा हूं, ठीक है, उसके बाद उसकी एक गाइड होती है जिसको अपन कहते हैं NCERT एग्जाम्पलर।
ये भी करनी है, तब जाके आपकी पूरी NCERT तैयार होती है सर। ये पूरा मिलके तैयार होता है आपका NCERT. अब आधों को लगता है सर हमने तो कर लिया, अरे हमारा तो हो गया। मैंने कहा बेटा इतना आसान से हो जाता तो फिर क्या बात थी। इतना सब करने में टाइम लगता है, सारे टॉपिक्स पढ़ने में टाइम लगता है, फिर उसके बाद NCERT सॉल्यूशन करने में, फिर उसके बाद एनसीईआरटी इंटेक्स्ट सॉल्यूशन में, और उसके बाद भैया NCERT एग्जाम्पलर में। और ये सब करवा रहा हूं मैं, चाहे वो क्लास 11th हो चाहे वो क्लास 12th हो, दोनों क्लास को बराबर मात्रा से सब कुछ डिलीवर करवाया जा रहा है। सब कुछ, कुछ नहीं छोड़ रहे और ना ही छोड़ेंगे, बस आपको लगे रहना है। आप जितनी जान से लगे रहेंगे उतने बढ़िया तरीके से अपन ये चीज कर देंगे, ठीक है? <coughs> डन, जल्दी बोलो, डन कि कोई प्रॉब्लम है? नहीं सर, हो जाएगा। चलिए सर, तो अब आ जाते हैं अपन अपने पहले क्वेश्चन पे, और क्या बोल रहा है वो देख लेते हैं। पहला question, question number one, question number one क्या बोल रहा है? What would be the IUPAC name and symbol for the elements with atomic number 120? नाम बताना है सर, याद करो ये जो 100 के ऊपर थे इनके अपन ने नाम लिखे थे, बढ़िया। 120 है ना, तो 120 में कौन कौन है सर? 1 है, 2 है, 0 है। 1 को क्या लिखते हैं? अन, इसको बाय, इसको नील, ठीक है। तो बस इसको जोड़ दो, क्या हो जाएगा? अन बिनिल, और आखिरी में लग जाता है ईएम, अनबाइनिलियम, ये होगा इसका नाम। और अगर आपसे पूछे क्या भाई इसका सिंबल, तो सिंबल आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। भाई मैंने पढ़ाया है आपको सब, ये सिंबल मैंने पढ़ाया हुआ है आपको बढ़िया तरीके से, एकदम शानदार तरीके से मैंने सिंबल तैयार करा है, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं आएगी, पूरा बढ़िया तरीके से होता है। देखिए आप, अनबायनिल, और इसका नाम हो जाएगा, ये देखो, ये देखो, दिख रहा है, अनबिनिलियम, अनबिनिलियम। वो लगता है ऐसा अपन को अजीब बोलते हैं अपन, लेकिन वो है वही, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं होती है, ठीक है, पक्का। और अगर इसका सिंबल की बात करें तो भैया देखो, अन का यू ले लेते हैं, फिर बाय का बी ले लेते हैं, और नील का एन ले लेते हैं, तो यू बी एन, ये इसका सिंबल हो जाता है। मैंने कहा ना सर ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है सर, एक नंबर में पक्का आता है, पेपर में एक नंबर में पूछेगा रे, बिल्कुल एक नंबर में पूछेगा। कभी आप ये मत सोचिए कि ये एक नंबर में नहीं आएगा या इसमें ऐसी दिक्कत है तो ये कराएं कि नहीं करें, छोड़ना नहीं है भाई। छोड़ोगे तो आप अपने आप को ही दिक्कत में डालोगे, अपने आप को ही दिक्कत में डालोगे। अब देखो ये सारे होते हैं, जैसे जीरो को अपन क्या कहते हैं, निल, वन को अन, टू को बाय, थ्री को ट्राई, फोर को क्वाड, फाइव को पेंट, सिक्स को हेक्स, सेप्ट को सेवन को सेप्ट, एट को ऑक्ट और नाइन को इन। ये चलता है आपका बढ़िया तरीके से, ये चलता है, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं होती। तो ये रहा इसका और ये रहा अपना आंसर। डन, पक्का? तो सर इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आपको दिखाता हूं क्वेश्चन नंबर सेकंड। देखो जल्दी। चलिए हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं है। बढ़े आगे नेक्स्ट वाले पे, बिल्कुल बढ़िया तरीके से, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं होने वाली। तो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, मजा आएगा सर, टेंशन लेने वाली बात नहीं है, मजा आएगा एक नंबर तरीके से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर प्रॉब्लम हो जाए तो मेरे को बताइए सर, मेरे को बता दीजिएगा कोई दिक्कत हो तो, वैसे तो कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। How would you justify the presence of 18 element in the fifth period of the periodic table? In the fifth period of the periodic table. मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा डन सर, आ जाओ सर। फिफ्थ पीरियड में कौन कौन से सबशेल होते हैं ये पहले बता दो सर। यहां पर जो फिलिंग होती है ना, वो एक तो आ जाता है अपना कौन सा फाइव एस, ठीक है, फिर आ जाता है अपना कौन सा फोर डी, ओके, और फिर उसके बाद आ जाता है फाइव पी। बिल्कुल ये मिलते हैं अपन को, ये देखने को मिलते हैं फाइव एस, फोर डी और फाइव पी। मैंने कहा बिल्कुल सही है, मैंने कहा डन, मैंने कहा एक नंबर, एक नंबर, एक नंबर, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं है। मैंने कहा ठीक है सर, फिर बढ़िया चल रहा है, कोई प्रॉब्लम की बात कहीं से कहीं तक नहीं है, ठीक, डन। अब अगर आप समझो सर, तो मैंने आपको पढ़ाया सर जी कि इनकी एनर्जी ऑर्बिट भी पता चले कि किसमें इलेक्ट्रॉन पहले जाएगा किसमें बाद में जाएगा। वैसे तो आप बोल दोगे सर फाइव एफ में, फाइव एस में पहले चले जाता, तो मैंने कहा ऐसे नहीं, एनर्जी निकालने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है, एनर्जी निकालने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला होता है जिसको अपन कहते हैं, जिसको अपन कहते हैं एन प्लस एल रूल। क्या कहते हैं सर जी? एन प्लस एल रूल। मैंने कहा बिल्कुल सही है, एन प्लस एल रूल। अगर इसके अकॉर्डिंग चले तो एन क्या होता है? प्रिंसिपल क्वांटम नंबर जो आगे लिखा हुआ है, जैसे इस केस में फाइव होगा, इस केस में फोर होगा, इस केस में फाइव होगा। और दूसरा होता है एल, एल जो होता है वो होता है एजीमुथल क्वांटम नंबर। आप सबको पढ़ा है सेकंड चैप्टर में, देखो जीरो वन टू थ्री, ये देखो, दिखा, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। अब अगर आप देखें तो एन इधर पे कितना है, फाइव प्लस एल क्या है, L L L L L L L S के लिए जीरो होता है, कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। मतलब इसकी जो एनर्जी आएगी, इसकी जो एनर्जी आएगी वो आएगी फाइव, ठीक है। चलो नेक्स्ट वाले का देखना, एन कितना है इसके लिए फोर, डी के लिए एल कितना होता है, डी के लिए two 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 two, sir six आ गई एनर्जी, एनर्जी कितनी आ गई, सिक्स आ गई, ठीक है। आगे देखो, आगे क्या है ये फाइव, ठीक है। पी के लिए कितना होता है वन, कितनी एनर्जी आ रही है, सिक्स आ रही है सर, कितनी आ रही है सर, सिक्स आ रही है। मतलब एक की एनर्जी फाइव और दो की एनर्जी सिक्स। मैंने कहा ठीक है सर, अब ये बात तो कंफर्म है, इसकी तो कम है तो भैया ऐसा साइन लगेगा, लेकिन इन दोनों में क्या सर, क्या इक्वल्स टू का साइन आएगा क्या यहाँ पे, क्या इक्वल्स टू का साइन आएगा क्या यहाँ पे, कि नॉट इक्वल्स टू का आएगा, क्या होने वाला है बताओ जल्दी। मैंने कहा सर इक्वल्स टू का नहीं आता है। फिर हम चेक करते हैं एन की वैल्यू, किसकी वैल्यू चेक करते हैं, एन की वैल्यू। एन क्या बोल रहा है सर, एन किसका बड़ा है अगर दोनों की एनर्जी बराबर है, सर एन फाइव का बड़ा है तो उसकी एनर्जी ज्यादा होगी, तो जो ऑर्डर होगा वो ये होगा। फिफ्थ शेल में, या आप ये मान को चलो कि जब मैं बात करूंगा आपसे फिफ्थ पीरियड में, किसमें बेटा, फिफ्थ पीरियड में सबसे पहले इलेक्ट्रॉन फाइव एस में जाएगा, फिर फोर डी में जाएगा और उसके बाद फाइव पी में जाएगा। मैंने कहा डन सर, मैंने कहा एकदम सटीक बात कही है सर, कभी कोई दिक्कत की बात हो तो बताइएगा जरूर, कभी कोई दिक्कत की बात हो तो बताइएगा जरूर, ठीक है। अब आप ये बताइए फाइव एस में कितनी ऑर्बिटल होती है सर, एस के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ऑर्बिटल होती है, ठीक है। डी के अंदर कितनी ऑर्बिटल होती है, फोर डी, सर फोर डी हो फाइव डी हो कुछ भी हो, डी के अंदर पांच ऑर्बिटल होती है। पी के अंदर कितनी ऑर्बिटल होती है सर, पी के अंदर होती है तीन ऑर्बिटल, कितनी ऑर्बिटल होती है, तीन। तो अगर प्यार से देखें तो एक ऑर्बिटल, पांच ऑर्बिटल और तीन ऑर्बिटल, अगर तीनों को प्लस किया जाए तो टोटल नंबर ऑफ ऑर्बिटल्स होती है नाइन। कितनी होती है सर, नाइन ऑर्बिटल्स। कितनी होती है सर, नाइन ऑर्बिटल्स। और एक ऑर्बिटल में कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं सर जी, दो। तो टोटल आपके इधर पे कितने इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, अठारह। और हर इलेक्ट्रॉन एक एलिमेंट के साथ बढ़ता है, तो भैया टोटल एलिमेंट्स कितने हो जाएंगे इसके अंदर, तो सर जी आपकी फिफ्थ फिफ्थ पीरियड में टोटल 18 एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं। आपके फिफ्थ पीरियड में टोटल 18 एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं। कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं है। मैंने कहा डन सर, मैंने कहा एक नंबर बात कही है। कैसी बात कही है? एक नंबर। जल्दी नोट डाउन करेंगे सर, जल्दी नोट डाउन करेंगे। थोड़ा छोटा कर दे क्या, थोड़ा छोटा कर दे क्या? तो ये देख रहे हो कितना इजी था। कहां चला गया? ये देखो, ये देखो 18 एलिमेंट्स। डन। कितने एलिमेंट्स सर? 18 एलिमेंट्स। ठीक है, चल जल्दी नोट डाउन कर लो, जल्दी नोट डाउन कर लो जल्दी। 18 एलिमेंट्स जल्दी नोट डाउन कर लो। डन। चलिए अब देखते हैं अपन यहां पर थोड़ा बढ़िया मजेदार तरीके से। देखो when n equals to 5 तो l की कई वैल्यूज हो सकती है, 0 1 2 3, यही वैल्यूज हो सकती हैं, ठीक है। लेकिन इसके हिसाब से अगर l की 3-4 वैल्यूज है, इसका मतलब होगा 5s, 5p, 5d और आपका 5f। लेकिन सर ये अभी फिफ्थ शेल में नहीं आती है, फिफ्थ शेल में ये दोनों पार्टिसिपेट नहीं करते। हमने कहा ठीक है। The order in which the energy of the available orbitals, देखा अवेलेबल ऑर्बिटल्स कौन सी होती हैं, यही 4d, 5s, 5p, increasing is, ये देखिए यही ऑर्डर मैंने अभी बताया था आपको। अरे बिल्कुल ऑर्डर में कोई गड़बड़ी नहीं होगी सर, इतनी गारंटी मैं आपको देता हूं। ये देखिए 5s greater than 4d greater than 5p, okay. The total number of orbital available are 9। कितनी ऑर्बिटल अवेलेबल है? 9। कितनी ऑर्बिटल अवेलेबल है? 9। The maximum number of electrons that can be accommodate is 18। कितने इलेक्ट्रॉन अकोमोडेट कर सकते हैं अपन? 18। And therefore 18 elements are there in the fifth period. किसमें सर? फिफ्थ पीरियड में कितने इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं आपके? 18। बिल्कुल सिंपल था, जल्दी नोट डाउन करिए सर। सर एकदम बढ़िया तरीके से नोट डाउन करेंगे तो फिर अपन आगे बढ़ते हैं और फटाफट इसको खत्म करते हैं। चलो चलो जल्दी जल्दी जल्दी, चलो क्लियर, डन, हो गया, ठीक।
पक्का? चल स्क्रीनशॉट जल्दी भैया, तीन उंगली तो फैलनी है, फट से स्क्रीनशॉट हो जाता है यार। ये लो, ये क्या क्वेश्चन है सर, ये क्या दे दिया है सर, ये क्या दे दिया है? The element Z equals to 117 N 120 have not yet been discovered. ठीक है भैया, भैया नहीं हुए तो हमसे क्यों पूछ रहा है, हैं? नहीं हुए तो छोड़ देना, फालतू हमें परेशान कर रहा है 117 और 120 को लेके। ठीक है चलो आगे सुनते हैं। <coughs> Sorry, in which family group would you place these elements and also give the electronic configuration in each case? भाई ये ncert Intext का क्वेश्चन है, आपको पता होगा बाकायदा। और इसमें एक चीज और मेंशन है, इसमें एक फिगर दिया होगा, अगर आपने देखा हो कभी क्वेश्चन को तो, अगर कभी आपने इसका क्वेश्चन को देखा हो बुक के अंदर तो इसमें एक फिगर दिया हुआ है, मैं फिगर भी दिखा सकता हूं, ये फिगर दिया हुआ है, ये फिगर दिया होगा पक्का, और इस फिगर पे बात करी गई है उनने। ठीक है, देखो हमने कहा ठीक है सर क्या चाहिए इसको, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और कौन से ग्रुप में या फैमिली में होगा ये पूछ रहा है वो। तो देखो यार सर पहले तो आप ये बताओ क्या 118वां एलिमेंट डिस्कवर है? बिल्कुल डिस्कवर है। कहां पर डिस्कवर है? ये देखो सर ये लिखा हुआ है, ये ओजी, एजी सुनते हो, ये वाला ओजी। तो ओजी कहां मिल रहा है सर? सर ओजी मिल रहा है 118वां एलिमेंट हमें कहां पर? लास्ट वाले ग्रुप में, नोबल गैस में। कहां पर मिल रहा है हमको? नोबल गैस में। ठीक है, तो सर 117 कहां मिलेगा उससे पहले? मतलब हेलोजन फैमिली में। तो जो 117 होगा वो कहां पर लाई करेगा भैया? हेलोजन फैमिली। और जो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा उसके पी में से एक इलेक्ट्रॉन को उड़ा देना, बस बात खत्म हो जाएगी। ठीक है, आगे सुनो 120। अब इसके बाद 119 आता तो 19 कहां आता? सर आपने पीरियोडिक टेबल बनाना सीखा है, मैंने आपको सिखाया है, आप लोग याद रखिए थोड़ी सी चीजों को बस। ये देखिए क्या सीखा है, 1 2 3 से 10, हम्म, 12, यही। अगर मान लो लेट सपोज वो अगर यहां पर है, कौन? ओजी है ना, थोड़ा सा ऊपर मान लेते हैं, तो अरे ओजी यहां पर है, तो अगर ओजी यहां पर है तो इसके बाद जो 119 होगा वो कहां आएगा, फर्स्ट नंबर पे आएगा। मतलब वो जो 119 नंबर आना चाहिए वो यहां आना चाहिए, और 120 कहां आएगा, यहां पर आएगा, मतलब alkaline earth metal, alkaline earth metal, alkaline earth metal क्या होगा, 120वां नंबर क्या कहां पाया जाएगा, अल्कलाइन अर्थ मेटल। समझ गए? और कोई इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पूछे तो हम क्या होता है नोबल गैस के फॉर्म में लिखते तो ओजी आ जाएगा, क्या जाएगा, ओजी आ गया। पहली बात तो 118 एलिमेंट्स। उसके बाद आप समझो सर ओजी तक 7 पीरियड होते हैं, ये नया पीरियड आया है मतलब आठवां, तो आठवां में ये हो जाएगा, ये हो गया 119 और दो इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे ना, एक और दो, तो ये हो जाएगा सर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ओजी का, नहीं ओजी का नहीं 120 का। और 117 का भैया जो ओजी का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा लास्ट में होगा 7p6, वो हो जाएगा 7p5, ये ऐसा ऐसा हो जाएगा किसका, ये ऊपर वाले का। ठीक है, एक बार देखो इसको फटाक से, फिर अपन इसको आगे बढ़ते हैं जल्दी जल्दी जल्दी, बढ़िया और शानदार तरीके से, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैंने कहा डन, चलो बढ़े आगे। यस देखो, we see from figure that elements with Z equals to 107 would belongs to the halogen family. कहा था ना मैंने भैया हेलोजन फैमिली से बिलोंग करेगा। Group 17 and the electronic configuration would be, ये पूरा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बस इसमें एक बढ़ा दोगे तो ओजी का हो जाएगा, नहीं तो ये किसका है भैया 117 का, ये 117 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ये देखो, ठीक है, किसका है 117, किसका है 117। मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा डन। आगे the element with Z equals to 120, 120 की बात कर रहे हैं, will be placed in group 2 alkaline earth metal, कहा था ना, ठीक है, and will have the electronic configuration OG 8s2, 8s2। चलो जल्दी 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 जल्दी। अच्छा कुछ बुक्स में ऐसा भी लिखा रहेगा भैया यू यू ओ, पता है ऐसा क्यों, 118 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख रहा है, वो नाम लिख रहा है, 118 का क्या लिख रहा है, नाम लिख रहा है। मैं बताता हूं अभी, पहले इसको इतना नोट डाउन करो, करा, ठीक है। कुछ बुक्स में ऐसा भी लिखा रह रहा है, आप ओजी के जगह ये भी लिख रहे हैं, देखो ये देखो, अगर मैं 118 का नाम लिखने पे आ जाऊं तो क्या हो जाएगा, 118 में एक में यू, फिर यू और फिर क्या आ जाएगा ओ। तो भैया ओजी को हम क्या क्या लिख सकते हैं, यू, क्या लिख सकते हैं, यू यू ओ, ये हो गया 118, फिर 119 और 120। तो ये भी लिख सकते हैं, कुछ बुक्स में ये भी लिखा हो, अगर ncert में ये लिखा हो तो भैया घबराने का नहीं, ठीक है। आप ये भी लिख सकते हो और आप ये भी लिख सकते हो, ओ जी लो जी सुनो जी, है ना, बिल्कुल रम पम पम पम, जल्दी फटाफट। अरे ये कहां पहुंच गए अपन, तो थर्ड पे चल रहे थे सर, हम तो थर्ड पे घूम रहे थे। ये देखिए, ये देखिए, आपको कोई दिक्कत की बात तो नहीं है। और जिस ओजी से सारे कार्यक्रम चले वो ओजी ये दिख रहा है, किसमें है, नोबल गैसेस में भाई, ये देखो, ठीक है, बढ़िया है आगे। <coughs> चलो चलो अब आएगा मजा, क्वेश्चन नंबर 4। अच्छा इसमें पता है कितने क्वेश्चन है, मेरे हिसाब से 10 के आसपास है शायद, मेरे हिसाब से शायद क्वेश्चन नंबर 10 है, मेरे को एग्जैक्ट नहीं पता है लेकिन शायद क्वेश्चन नंबर 10 तक है। ठीक है, ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, चलते आगे, बढ़िया मजेदार। Considering the atomic number and position in the periodic table, arrange the following elements in the increasing order of metallic character. मैंने कहा भैया ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन है, मुन्ना है मुन्ना, अभी मुन्ने को निपटाते हैं। चलो भाई, हमेशा याद रखना जब भी ऐसा अरेंज करने की बात आए ना, आपको पोजीशन मार्क करनी पड़ेगी। किसकी पोजीशन सर? हम्म, एलिमेंट्स की, एलिमेंट्स की पोजीशन को मार्क करना पड़ेगा। हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, बेरिलियम, है ना, ऐसे ही होता है ना, ठीक है। लेट सपोज, कैसे बताऊं मैं यहीं बता देता हूं, ये मेरा लिथियम तो ये मेरा बेरिलियम, ठीक है। बेरिलियम के बाद फिर बोरॉन कार्बन चलता चला जाएगा, ऐसे चले जाएगा, ठीक है। बेरिलियम के बाद <clears throat> मैग्नीशियम, और मैग्नीशियम के बाद इधर पे एल्यूमिनियम, और एल्यूमिनियम के बाद यहां पर सिलिकॉन, है ना, सिलिकॉन के बाद यहां पर मेरा फॉस्फोरस, ठीक है, ऐसे ही चलना है। अब आप देखो सिलिकॉन मिल गया, बेरिलियम मिल गया, मैग्नीशियम मिल गया, सोडियम लिथियम के पहले, ठीक है। अब उड़ा दो भैया, इसका काम नहीं है, लिथियम ये तीनों चाहिए, और बोरॉन भी नहीं चाहिए मेरे को, आ, कार्बन भी नहीं चाहिए, नाइट्रोजन भी नहीं चाहिए, ये पूछा, एल्यूमिनियम भी नहीं चाहिए, ये है आपके पास सर, ठीक है। ग्रुप मार्क कर लीजिए, first group, second group, third group, fourth, fifth, हम्म, क्या कर रहा हूं, 13, 14, 15, 16, 17 और 18। ये क्या आपको याद रहता है कि इस ग्रुप में अभी कोई नहीं दिख रहा है? ये आपका है, ठीक है। अब आप बात को समझिए सर, हमने क्या पढ़ा है, मेटालिक कैरेक्टर में जमाना है। हमने मेटालिक कैरेक्टर <coughs> के बारे में दो बातें पता है, मेटालिक कैरेक्टर के बारे में दो बातें पता है हमको, बताऊँ कौन कौन सी। पहली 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 क्या बात है, down the group, down the group metallic character increases, है ना, क्योंकि साइज बढ़ता है, आसानी से इलेक्ट्रॉन दे देगा और मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीजेस। सेकेंड बात, left to right, left to right in a period की बात हो रही है, ठीक है, in a period metallic character decreases. क्या होगा सर, मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीजेस, मतलब सर इधर कम होगा इधर बढ़ेगा, तो इधर जाने पे तो निपटने वाला है भैया, ये तो हम जानते हैं। तो सर मेरे हिसाब से इनका सबसे कम होगा रे, फॉस्फोरस बाबू का सबसे कम होना चाहिए, फॉस्फोरस बाबू का सबसे कम होना चाहिए क्या मेटालिक कैरेक्टर, बिल्कुल सही बात है। और सबसे ज्यादा किसका होगा भैया, सोडियम बाबू का, क्योंकि सोडियम सबसे इधर, क्योंकि पूरे पीरियोडिक टेबल में सबसे ज्यादा मेटालिक कोई होता है तो वो होता है भैया हमारे कौन, अल्कली मेटल्स। तो भैया फाइनल में Na आ गया सबसे आगे और फॉस्फोरस आ गया सबसे पीछे। ये चेक करके देख लो एक बार भाई, देखो Na और P की बात हो गई, ठीक है। फिर अगर आप देखें तो फिर अपन कहां जा रहे हैं, राइट साइड। तो सोडियम के बाद कौन आएगा सर, मैग्नीशियम। मैग्नीशियम भी अच्छा मेटालिक होता है सर, जलवा है भाई का। अच्छा बेरिलियम क्यों नहीं लिया, क्योंकि sir down the group metallic character increases, इसलिए मैग्नीशियम का नंबर आ गया। किसका आ गया सर, मैग्नीशियम का। आप किसका आएगा सर, सर मैग्नीशियम के बाद अगर आप देखें तो सर इधर और जाऊँगा तो मेटालिक कैरेक्टर कम हो जाएगा, पक्की बात है, लेकिन सर सेकंड ग्रुप ज्यादा मेटालिक होते हैं, जो सेकंड वाला <coughs> सेकंड ग्रुप होते हैं एज कंपेयर टू 14 ग्रुप ज्यादा मेटालिक होते हैं, इसीलिए अब जो नंबर आएगा वो आएगा बेरिलियम का। और फिर बेरिलियम के बाद तो आप जानते ही हैं कि फॉस्फोरस के कंपैरिजन में सिलिकॉन ज्यादा मेटालिक है। ये लीजिए सर, ये फाइनल ऑर्डर है, ये अपना फाइनल ऑर्डर है।
ये अपना फाइनल ऑर्डर है, यही है मेरा फाइनल ऑर्डर। जल्दी देख लो एक बार, एक बार जल्दी देख लो, ये मेरा फाइनल ऑर्डर है, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं है। डन डना डन डन, एक नंबर। कैसा सर? एक नंबर। चलो, कोई तकलीफ तो नहीं है किसी को भी? कोई तकलीफ हो तो बता दीजिए, वैसे नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल बढ़िया तरीके से सॉल्व करवाया है सर, कहीं पे कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं हो सकती। चलो देख लो एक बार, हो गया डन। चलो पहले इसको ऐसा पूरा मत उड़ाने का, आंसर को मैच करवा के दिखाने का, बच्चों की तसल्ली होने का, फिर निपटाने का। चलो, सबसे ज्यादा सोडियम, फिर मैग्नीशियम, फिर बेरिलियम, फिर सिलिकॉन और फिर फास्फोरस। ठीक है, डन। ठीक है, अब सुनिए, metallic character increases down the group and decreases along a period as we move from left to right. Hence the order of increasing metallic character is this. बिल्कुल ठीक है, चले आगे, डन। क्वेश्चन नंबर फोर खत्म। बिल्कुल सर, नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। हाँ, ये क्या कह रहा है सर? सर ये तो पता है क्या किया है इसने, फंसा दिया है सर, गंदा फंसाया है। चार लोग दे दिए, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम प्लस टू और एल्यूमिनियम थ्री प्लस। बोल रहा है इंक्रीजिंग ऑर्डर में नहीं, which of the following species will have the largest and smallest size. आपको लार्जेस्ट साइज बताना है कि लार्जेस्ट कौन होगा, और आपको दूसरा स्मॉलेस्ट बताना है वो कौन होगा। लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट बताना है। मैंने कहा ठीक है सर। मैंने कहा क्या सर इसको आप प्लेस कर सकते हैं क्या पीरियोडिक टेबल में? मैंने कहा बिल्कुल सर। सर आपने अभी पढ़ाया हमको मैग्नीशियम यहां पर है, एल्यूमिनियम यहां पर है। आपने ये पढ़ाया जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो पीरियोडिक टेबल में साइज कम होता है, मतलब मैग्नीशियम का साइज ज्यादा होगा, ये बात तो कंफर्म है। मैग्नीशियम का साइज ज्यादा होगा, ये बात तो कंफर्म है एज कंपेयर टू एल्यूमिनियम, मतलब ये आपका लार्जेस्ट साइज होना चाहिए।
ये आपका लार्जेस्ट साइज होना चाहिए। और मैग्नीशियम से कम कौन होगा? एल्यूमिनियम। लेकिन हमने एक चीज पढ़ी है, हमने एक चीज पढ़ी है सर, अगर हम पेरेंट एटम से कंपेयर करें, पेरेंट एटम से उसका जो कैटायन एटम रहेगा उसी से बना हुआ कैटायन एटम, जैसे मैग्नीशियम से क्या बना Mg2 plus और एल्यूमिनियम से क्या बना Al3 plus, वो हमेशा छोटा होता है, वो हमेशा छोटा होता है। मतलब जो आपका आंसर होगा वो इन दोनों में से कोई होगा सर, जो आपका आंसर होगा वो इन दोनों में से कोई होगा। मैंने कहा सही बात है सर। <coughs> अब कैसे पहचाने इन दोनों में से कौन होगा? तो सर हमें पता है जब आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज की बात होती है, सर आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज कैसे आ गए यहाँ? मैंने कहा भाई दोनों को चेक कर लो, दोनों में 10 इलेक्ट्रॉन है, 13 में से 3 गए 10 इलेक्ट्रॉन, और इधर 12 में से 2 गए कितने बचे 10 इलेक्ट्रॉन, मतलब दोनों में बराबर इलेक्ट्रॉन है। दैट मींस, दैट मींस ये क्या है? आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज। और मैंने पढ़ाया था जब आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज होते हैं तो जितना ज्यादा, हम्म, क्या जितना ज्यादा क्या लिखे अपन, आ, हाँ जितना ज्यादा चार्ज होगा, मतलब जैसे एग्जांपल के तौर पे M3 plus है ना, किससे कंपेयर करें M2 plus से, तो जितना ज्यादा चार्ज होता है उतना ज्यादा साइज कैसा होता है, छोटा होता है। साइज कैसा होता है, छोटा होता है। मैं सोचा था पहले, मैं सोचा था पूरा फजान्स रूल लिख दूं, फजान्स रूल वाली चीजें थोड़ी सी बता दूं, फिर मैंने कहा छोड़ो यार, फिर मैंने सोचा आइसो इलेक्ट्रॉनिक वाली, फिर मैं इसलिए रुक गया। तो बस इतना याद रखो, जितना ज्यादा चार्ज होता है positively charge, higher the positive charge, ऐसा लिख लो, हायर द पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, smaller is the size, smaller is the size. तो इसके हिसाब से छोटा कौन होगा, एल्यूमिनियम। तो भैया एल्यूमिनियम थ्री प्लस स्मॉलेस्ट साइज है, देख रहे हो, इजी है लेकिन कंसेप्ट बेस है। और मैग्नीशियम आपका लार्जेस्ट साइज है, मैग्नीशियम आपका लार्जेस्ट साइज है, मैग्नीशियम आपका लार्जेस्ट साइज है, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं है। मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा डन, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल सही है। <coughs> हो गया, हो गया क्या नहीं पहले ये बताइएगा, हो गया क्या नहीं पहले ये बताइएगा, जल्दी जल्दी जल्दी। लार्जेस्ट साइज, लार्जेस्ट साइज क्लियर है? चलो एक बार चेक कर लो, चेक करना हो तो। देखो लार्जेस्ट मैग्नीशियम है और स्मॉलेस्ट A L three plus है। मैंने कहा ही था सर, मैं क्या ही रहा था, atomic radii decreases across a period, cations are smaller than their parent atom among isoelectronic species. देखा मैंने इसमें ही मेंशन किया है, the one with the larger positive nuclear charge will have the smallest radii, hence the largest species is magnesium, ठीक है, and the smallest one is aluminium, smallest one is aluminium, smallest one is aluminium. Done done कि नहीं? बिल्कुल सर, एक नंबर तरीके से। मैंने कहा अच्छी बात है, कोई दिक्कत की बात नहीं। क्वेश्चन नंबर फाइव क्लियर है, क्वेश्चन नंबर फाइव क्लियर है। जल्दी एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, जल्दी सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, कोई चीज छूटनी नहीं चाहिए। चलिए भैया question number six, question number six अच्छा है, सुंदर है, टिकाऊ है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। पढ़ तो लें सर क्या है, आप पहले से ही अच्छा है, ऐसा है वैसा है। मैंने कहा रुक जाओ। द फर्स्ट आयोनाइजेशन एंथैल्पी ये दिए, value of the third period elements, third period element की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? थर्ड पीरियड एलिमेंट की बात कर रहे हैं। किसकी बात चल रही है सर? Third period element. मैंने कहा ओके डन, कोई दिक्कत नहीं। कौन कौन है? Sodium, magnesium, silicon. ओ भाई क्या करा इनने? सोडियम मैग्नीशियम, ये दो ग्रुप इधर होते हैं, फिर एल्यूमिनियम सिलिकॉन, ये हो गया अपना। ये ग्रुप वन, ग्रुप टू, ग्रुप थर्टीन और ग्रुप फोर्टीन। दिख रहा है? कोई दिक्कत तो नहीं है? बिल्कुल सही है, एक नंबर। ठीक है, अब मेरे को थोड़ा समझाओगे अच्छे से, तभी तो मजा आएगा, नहीं तो मैं समझ थोड़ी पाता हूं कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। हाँ बिल्कुल sir, done. Sodium, magnesium, aluminium, silicon respectively, ये दे दिए सर। <coughs> सोडियम की दे दिए 496, ठीक है, मैग्नीशियम की दे दी है 737, ये इसकी आयोनाइजेशन एनर्जी है वो भी पहली, और भैया सिलिकॉन की दे दी है 786। अब बताओ भैया, मैंने कहा बिल्कुल सही जा रहा है, कोई दिक्कत की बात यहां पर नहीं है। चलिए तो सर क्या कहना चाह रहा है अब ये आगे समझते हैं।
786 किसकी दे दी है? सिलिकॉन की, ठीक है। Predict whether the first ionization energy of aluminium will be more closer to 575 और 760, जस्टिफाई योर आंसर। सर पहली बात तो समझना, मेरे को दिक्कत कुछ नहीं है, मैं जानता हूं अगर मैं लेफ्ट टू राइट गया, अगर मैं लेफ्ट टू राइट गया, किधर गया मैं? लेफ्ट टू राइट, तो पक्की बात है आयोनाइजेशन एनर्जी बढ़ती है, ठीक है, और डाउन द ग्रुप में आयोनाइजेशन एनर्जी कम होती है। तो इसके अकॉर्डिंग तो ये 760 के आसपास होनी चाहिए थी, है ना, लेकिन ऐसा नहीं होता सर। पता क्यों सर? आयोनाइजेशन एनर्जी पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बहुत मैटर करता है। आयोनाइजेशन एनर्जी पे कई फैक्टर्स मैटर करते हैं, जैसे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, समझ रहे हैं, ये पहला हो गया। दूसरा अगर आप देखें तो <clears throat> न्यूक्लियर चार्ज वगैरह, ये थोड़े से फैक्टर्स हैं जो आयोनाइजेशन एनर्जी को इंपैक्ट करते हैं, देते हैं उनको कि हाँ भाई ऐसा ऐसा। अब सोडियम की अगर मैं थोड़ी सी बात करूं तो इसके आखिरी में एक ही इलेक्ट्रॉन होता है एन एस वन। तो सर ये चाहता है कि जल्दी वो इलेक्ट्रॉन जाए और मैं अपने आप को स्टेबल कर लूं, ठीक है। अब सोडियम मैग्नीशियम के केस में अलग बात है सर, मैग्नीशियम होता है एन एस टू, एस में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं? दो। तो सर एस में कितने इलेक्ट्रॉन है? दो, मतलब ये फुलफिल्ड है, ये भरा हुआ है सर, ये पैक्ड है, ये क्या है? फुलफिल है, है ना, फुलफिल्ड ही है ना भाई, उसके दो के दो इलेक्ट्रॉन क्या है? फुलफिल्ड है, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। मैंने कहा बिल्कुल सही जा रहे हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं एल्यूमिनियम की, तो एल्यूमिनियम क्या होता है? N S two N P one. Sir इसमें पूरा पी नहीं भरा है, पी में भरने के लिए छह इलेक्ट्रॉन चाहिए। अगर ये एक इलेक्ट्रॉन दे देगा, अगर ये एक इलेक्ट्रॉन दे देगा फिर बन सकता है एन एस टू, और फिर फायदेमंद है क्योंकि एन एस टू मतलब भैया एस ऑर्बिटल पूरी भरी है, तो सर ये आसानी से इस इलेक्ट्रॉन को निकाल देता है, और आसानी से इलेक्ट्रॉन निकल गया मतलब आयोनाइजेशन एनर्जी कम, और कम का मतलब यही होगा कि आपको दो फिगर दिए उनने, या तो बताओ इसके पास होगी या तो बताओ इसके पास होगी, तो कम का मतलब तो होता है 575 के पास होगी, क्योंकि सर बात वही है ना, वो एन एस टू में कन्वर्ट हो जाएगा। एनपी के पे आप ये मान के चलिए इसको बहुत अच्छे से पकड़ के रखा है न्यूक्लियस ने, लेकिन इसको इतना अच्छे से पकड़ा नहीं है, तो लूजली पैक्ड है, जल्दी निकल जाएगा, काम खत्म। ये वाली बात यहां पर आ जाएगी। जल्दी नोट डाउन करिए सर, सर जल्दी नोट डाउन करिए, फिर मैं आगे बढ़ता हूं, फिर मैं आगे बढ़ता हूं, जल्दी नोट डाउन करिए।
चलो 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 जल्दी आगे बढ़िए, फिर मजा आएगा। डन डन पक्का? चलिए क्या बोल रहा है देख लेते हैं, कुछ तो बोल ही रहा होगा। It will be more close to 575. The value for aluminium should be lower than that of magnesium because of effective shielding shielding of 3p electron from the nucleus by 3s electron. यही हुआ ना भैया, क्या हुआ? न्यूक्लियस क्या करता है, अपने आप से जाल पटकता है, किसको पकड़ने के लिए? Last electron. यही था सोडियम का, वो सॉरी एल्यूमिनियम का। तो अब क्या हुआ, जब ये जाल फेंक रहा था तो उस जाल के सामने कौन आ गया, कौन आ गया भैया? थ्री एस। मतलब इसने क्या प्रोवाइड कर दी? शील्डिंग इफेक्ट। इसने क्या प्रोवाइड कर दी? शील्डिंग इफेक्ट। और अगर इसने शील्डिंग इफेक्ट प्रोवाइड कर दी तो भैया ये वाला इलेक्ट्रॉन बच गया। ये वाला इलेक्ट्रॉन अगर बच गया तो ये आसानी से यहां से गुटरगू हो गया, निकल गया। क्या हो गया सर? निकल गया। और अगर निकल गया तो आप समझ जाइए क्या होगा फिर, कम आयोनाइजेशन एनर्जी। ठीक है, जल्दी नोट डाउन करो फिर आगे बढ़ते हैं। जल्दी नोट डाउन करो फिर आगे बढ़ते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलो <coughs> फटाफट जल्दी, अरे भाई टाइम नहीं लगना चाहिए, फटाफट खत्म करना है मेरे को, छह क्वेश्चन हो चुके हैं। ठीक है, जल्दी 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 आ जाओ। क्या बोल रहा है? Which of the following, which of the following will have the most negative electron gain enthalpy and which the least negative? ठीक है, किसकी सबसे ज्यादा होगी, किसकी सबसे कम होगी। पहले तो मैं कहता हूं इनको पीरियोडिक टेबल में जमाओ। सर वही एक कारण है, आपको कुछ नहीं करना, आपको इनको जमाते हुए चलना है। जितना आप जमाएंगे ना उतना ही मजा आएगा। चलो जमाओ। ठीक है, आ फॉस्फोरस सल्फर सब लाइन से ही है। ठीक है, वैसे ये लोग थोड़ा उधर होते हैं लेकिन मैंने ठीक है बना दिया, कोई समझ जाना वो आप। ऑक्सीजन रह गया ना, ये है पोजीशन इनकी, ये पोजीशन है। जो मिसिंग लोग हैं वो उनको रख देते हैं, भली जाओ तो।
ये पोजीशन है, ठीक है। आपको रेड वाले से डिस्कस करना है, ठीक है, ठीक है सर। सबसे पहली बात तो मैं बात करता हूं किसकी, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। सर आपने इस चैप्टर में पढ़ाया है जो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी होती है, क्या होती है सर? इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्या होती है? इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, वो लेफ्ट टू राइट, वो लेफ्ट टू राइट क्या हो रही है? इंक्रीज होती है। इंक्रीज मतलब मोर नेगेटिव, इंक्रीज मतलब मोर नेगेटिव, इंक्रीज मतलब मोर नेगेटिव। मैंने कहा कोई दिक्कत की बात नहीं है, मैंने कहा बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही जा रहे हैं, मोर नेगेटिव। मैंने कहा डन। मैंने कहा एक तरफा बात करी गई है, क्या बोला आपने? लेफ्ट टू राइट जाने पे, इंक्रीज होने पे मोर नेगेटिव। तो सर सारी कहानी इधर साइड पे ही होने वाली है, मेरे को यही लग रहा है। तो सर इस हिसाब से तो हमारे लिए फ्लोरीन की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी सबसे नेगेटिव होना चाहिए, सबसे नेगेटिव इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी होनी चाहिए, सबसे नेगेटिव। मैंने कहा ठीक है सर, मैंने कहा आपकी बात सराखों पे, मैं समझ गया कि ये सबसे ज्यादा नेगेटिव इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी होनी चाहिए थी, ठीक है। <coughs> लेकिन सर यहीं पर एक एक्सेप्शन भी है, यहीं पर एक एक्सेप्शन भी है कि सर फ्लोरीन से ज्यादा अगर मैं आपसे बात करूं तो क्लोरीन की होती है। क्यों? क्योंकि फ्लोरीन के अंदर इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन बहुत होता है सर, और ये क्यों होता है? Due to small size. Sir छोटे हैं, अब अंदर इलेक्ट्रॉन एक दूसरे से लड़ रहा है, लात मार रहा है, चल रहे दूर हट दूर हट दूर हट, और अब आप एक और इलेक्ट्रॉन को गेन करने जा रहे हो, अंदर वाले ऐसे गुस्से में देख रहे हैं, आता माजी सटक ली, बिल्कुल। अब हमने कहा ठीक है भाई क्या कर सकते हैं, तो वो अंदर नहीं आने देते, इसीलिए क्लोरीन की इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी सबसे ज्यादा होती है। क्या कर सकते हैं, बेचारे का तो दिल टूट गया, दिल है कि मानता नहीं, ठीक है। तो most negative electron gain enthalpy, most negative electron gain enthalpy, ठीक है, मोस्ट Negative electron gain enthalpy. ठीक है, समझ में आया? अब बात आता है भैया उसने लीस्ट भी पूछा है, उसने क्या पूछा है, लीस्ट भी पूछा है। तो मैं एक बार बताना चाहूंगा कि ये दोनों तो मेरी लिस्ट में है ही नहीं। तो सर हम कह रहे हैं कि लेफ्ट टू राइट जाने पर बढ़ती है, तो सबसे पीछे कौन है, फॉस्फोरस बाबू। तो least electron gain enthalpy, least electron gain enthalpy. Check करो सर, सर चेक करो, सबसे ज्यादा क्लोरीन की और सबसे कम फॉस्फोरस की। चलो जल्दी चेक कर लो। ये मैक्सिमम, फॉस्फोरस मिनिमम। बेचारा फ्लोरीन के हाथ से जगह खा गया, फ्लोरीन की जगह खा गया। मैंने कहा ठीक है, खा गया तो खा गया, क्या कर सकते हैं, जो होना था हो गया, जो होना था वो हो गया। ठीक है सर, बिल्कुल सही बात कही है, ठीक है सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल डन डना डन डन। जल्दी देखो जल्दी, ये मैक्सिमम वो मिनिमम, डन हो गया। ठीक है सर, पढ़ना भी जरूरी है, पढ़ना भी जरूरी है। Electron gain enthalpy generally becomes more negative across a period as we move from left to right within a, within a, ठीक है, लेफ्ट टू राइट, ठीक है, within a group electron gain enthalpy becomes less negative down the group. नीचे जाने पे कम नेगेटिव होती है, लेफ्ट टू राइट जाने पे ज्यादा नेगेटिव होती है। यही मैंने आपको सबसे पहले बताया था। लिखो इसको पहले, लिखो इसको पहले जल्दी, <clears throat> लिखो इसको पहले जल्दी, लिखा। अब देखो यहां पे, अब देखो यहां पे, however addition of electron to 2p orbital leads to greater repulsion than adding an electron to the larger 3p orbital. 2p किसकी बात हो रही है? <coughs> सॉरी, फ्लोरीन की। और 3p किसकी बात हो रही है? हमारे क्लोरीन की। Hence the element with most negative electron gain enthalpy is chlorine. Is chlorine. The one with the least negative electron gain enthalpy is phosphorus. Is phosphorus. Is phosphorus.
is phosphorus. तो भैया फॉस्फोरस और क्लोरीन, इनको थोड़ा सा खर्चा पानी अलग से देना। क्लोरीन मैक्सिमम है, फ्लोरीन लीस्ट है। चलो बिल्कुल सर, बिल्कुल एकदम सटीक बात कही है, बिल्कुल मजेदार, लाजवाब। चलिए बड़े अगले क्वेश्चन की तरफ, मजेदार शानदार। भैया नेक्स्ट क्या कह रहा है? Okay, using the periodic table. अच्छा कह रहा पीरियोडिक टेबल यूज कर लो। मैंने कहा अब भी निकालता हूं। एक किधर है रे, किधर है? मैंने कहा हाँ है, दिमाग में है, ठीक है। Using the periodic, periodic table है, predict the formulas of compound which might be formed by the formation, uh, following pairs of elements. अच्छा इनके फॉर्मूलेज बनाने हैं। अरे यार मैंने कहा ये तो, ये कुछ ज्यादा इजी नहीं हो गया भाई, हैं? ये मुझे लग रहा है हमारे साथ खेल रहे हैं। सिलिकॉन एंड ब्रोमीन, मैंने कहा ठीक है भैया, मैंने कहा आप खेल रहे हो तो हम भी खेल सकते हैं। चलो सिलिकॉन का सिंबल क्या है पहले, ठीक है। कभी कभी बेटा ये भी नहीं बनता बच्चों से, तो ये दिक्कत की बात है। फिर ब्रोमीन का सिंबल क्या है, बी आर, ठीक है। अब सिलिकॉन जो होता है भैया, सिलिकॉन की वैलेंसी जो होती है वो होती है प्लस फोर, ठीक है। ब्रोमीन की वैलेंसी जो होती है वो होती है माइनस वन, ठीक है। मैंने कहा डन। अब अगर आप देखें तो कुछ इस तरीके का क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, इस तरीके का। तो सिलिकॉन का ये और ब्रोमीन का ये, तो ये हो जाएगा S I B R four, S I B R four. कोई दिक्कत यहां तक? कोई दिक्कत यहां तक? पहले ये बताओ, S I B R four, कोई दिक्कत यहां तक? जल्दी बताओ। S I B R four, कोई दिक्कत यहां तक? वैसे आपको निकालना चाहिए एल्यूमिनियम एंड सल्फर वाला, लेकिन मैंने कहा मैं निकाल देता हूं। रीजन इज दैट कि मैं आपसे दूसरा करवा लूंगा। ये एल्यूमिनियम, ये मेरा सल्फर। एल्यूमिनियम की वैलेंसी होती है प्लस थ्री और सल्फर होता है माइनस टू। क्रॉस करिए, A L two S three, A L two S three, ठीक है। मेरे को थोड़ा सा टेंथ की याद आ गई। मैं जब कभी टेंथ लेता था पहले, तो टेंथ में इस तरीके की चीजें होती थी, टेंथ में इस तरीके की चीजें होती थी। लेकिन चलो कोई बात नहीं बेटा, हमेशा छोटी क्लास से ही अपन ऊपर आते हैं, तो कोई ऐसे दिक्कत वाली बात नहीं होती। चलो आप कुछ फॉर्मुलेस मेरे को बना के देंगे। आया है तो मजे लेके जाए ना जरा इस क्वेश्चन के। कैल्शियम नाइट्रेट, चलो बेरियम सल्फेट, ठीक है, सोडियम फॉस्फेट, ठीक है, सोडियम कार्बोनेट। देखते हैं किसमें कितना है दम, कौन बता पाता है इन सारे फॉर्मुलेस। वैसे बना लोगे यार, आप तो इतना आगे आ गए हो कि तूफान तो मचा ही दोगे सर, है ना, तूफान तो मचा ही दोगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आ, एक और, एक और फिफ्थ और हो जाएगा, एक और क्या दूं यार, क्या दूं, क्या दूं, क्या दूं, हम्म वैसे बना तो लोगे लेकिन फिर भी ठीक है, कहते हैं ना जब ये पढ़ रहे हैं तो एक बार थोड़ा मजे हो जाने चाहिए। ये लीजिए सर, ये लीजिए सर, ये लीजिए, बिल्कुल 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 बिल्कुल, कोई दिक्कत की बात यहां तक नहीं है। ये सब आपके लिए होमवर्क है जो कि आपको कहां देने हैं, कमेंट सेक्शन में। कहां देने हैं बाबुआ, कमेंट सेक्शन में। जल्दी स्क्रीनशॉट लीजिए, फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे तभी अपन आगे बढ़ेंगे, जल्दी स्क्रीनशॉट लेंगे तभी अपन आगे बढ़ेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। डन। चल देखो A L two S three और यहां पर S I B R four, S I B R four. चलो क्या लिखा है इनने, पढ़ लेते हैं एक बार। बेटा कभी किसी क्वेश्चन को छोटा नहीं समझना है ना, हर क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए चलना है। मैंने कहा ठीक है। Silicon is group 14 element with a valency of valence electron या valency of 4. Bromine belongs to the halogen family with a valence of 1, valence electron of 1. Hence the formula of the compound is SiBr4. ठीक है। Aluminium 13 group का है with a valence electron of 3. Sulfur belongs to a group 16 elements with a valence electron of 2. Hence the formula of the compound will be Al2S3. चलो भैया दो क्वेश्चन और बाकी है, ठीक है। <clears throat> ये कर देंगे, स्क्रीनशॉट दे देंगे मेरे को। चलो नेक्स्ट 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 नेक्स्ट, मजेदार शानदार। <clears throat> Are the oxidation state and covalency of aluminium in this compound are same or not? नहीं सर। अच्छा एक बात बताता हूं, जो कोवैलेंसी होती है ना बेटा, वो एक तरीके से कोऑर्डिनेशन नंबर को बताती है सर। किसको बताती है? कोऑर्डिनेशन नंबर। और कोऑर्डिनेशन नंबर को बताती है। और कोऑर्डिनेशन नंबर मतलब जिससे आप कितने घिरे हुए, घिरे हुए लोग नहीं, घेरे हुए लोग आएगा, ठीक है, कैसा आएगा? घिरे हुए लोग, उसको अपन कहते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर। अब ये देखो किससे घिरा हुआ है, एल्यूमिनियम है, मान लो एक Cl से, एक H2O से, फिर एक H2O से, फिर एक H2O से, फिर एक H2O से, और फिर एक H2O से। तो ये दिख रहा है एक दो तीन चार पांच छह। तो भैया यहां पर कोऑर्डिनेशन नंबर कितना बैठ रहा है बेटा? सिक्स। तो आपकी कोवैलेंसी भी कितनी बैठेगी बेटा? सिक्स। अब आता है ऑक्सीडेशन नंबर। ऑक्सीडेशन नंबर मतलब उसके ऊपर कितना चार्ज है, उसके ऊपर कितना चार्ज है। यो, हम्म, ये प्लस टू, ठीक है, मैंने कहा डन। एल्यूमिनियम को मानो X, X plus minus one plus water कितना होता है भैया? Zero into five equals to plus two. तो x equals to one plus two कितना हो जाएगा? थ्री। वन प्लस टू कितना हो जाएगा? थ्री। बिल्कुल सर बिल्कुल, मतलब बेसिकली यहां पर x की वैल्यू कितनी आ रही है? प्लस थ्री। यहां पर x की वैल्यू कितनी आ रही है? प्लस थ्री। तो ये कहलाएगी एल्यूमिनियम की ऑक्सीडेशन स्टेट। एल्यूमिनियम ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है? Plus three, plus three. Aluminium oxidation state क्या है? Plus three. चलो डन। एल्यूमिनियम ऑक्सीडेशन स्टेट क्या है? Plus three. चलो डन हो गया, कंफर्म। ठीक है सर, एक बार चेक कर लो ना सर। नो, दोनों सेम नहीं है। Oxidation state of aluminium is plus three and covalency is six. तो कोवैलेंसी हमारी भी छह आई है और ऑक्सीडेशन स्टेट हमारी भी थ्री आई है। क्या कहा था मैंने? मैंने कहा था ना दिक्कत नहीं आएगी सर आपको, इतनी गारंटी तो मैं आपको देता हूं, दिक्कत नहीं आएगी कहीं से कहीं तक, हर चीज क्लियर है। अब आ जाओ भैया इसके पास। चलो, show by a chemical reaction with water that Na2O is a basic oxide और Cl2O7 is a acidic oxide. मैंने कहा ठीक है सर, प्रूफ करिए। वैसे तो हमने पढ़ा है, मेटल ऑक्साइड बेसिक होती है और Cl2O7 ये जो आपकी नॉन मेटल की ऑक्साइड होती है, नॉन मेटल ऑक्साइड जो होती है वो क्या होती है? एसिडिक होती है। वो क्या होती है? एसिडिक होती है। मैंने कहा ठीक है सर, वो क्या होती है? एसिडिक होती है। मैंने कहा ठीक है डन, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, डन डना डन डन, पक्का पक्का क्या नहीं? जल्दी बोलो, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहां तक? मैंने कहा नहीं है। मैंने कहा डन, ठीक है, okay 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 okay, ठीक है ठीक है ठीक है। लेकिन सर ये तो बोल दिया, इनको तो प्रूफ चाहिए, क्या करें? कुछ मत करो, दोनों को पानी में डाल दो। तो Na2O को भी पानी में डाल दो। अगर भैया मेटल ऑक्साइड बेसिक ऑक्साइड है तो बेस बना लेगी, और अगर Cl2O7 को भी पानी में डाल दो, और अगर ये एसिडिक ऑक्साइड है तो एसिड बना लेगी। सबसे सिंपल रूल होता है। और सर ऐसा हुआ भी है, जैसे ही आपने सोडियम हाइड्रोक्साइड को पानी में डाला है, वहां पर आपका तैयार हुआ है NaOH, जो कि एक बेस होता है। That means ये प्रूफ होता है कि आपकी सोडियम ऑक्साइड कैसी होती है, basic in nature, basic in nature. आके चेक कर लीजिए एक बार, ये देखिए बेसिक इन नेचर NaOH तैयार किया हुआ है, ये देखिए, ठीक है, क्या NaOH तैयार किया हुआ है, ठीक है। और जैसे ही इसको हमने पानी में डाला तो ये बनाता है HClO4, HClO4, ये एक एसिड है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इसीलिए हम कहते हैं भैया ये एसिडिक ऑक्साइड हो गई और वो बेसिक ऑक्साइड हो गई। Done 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 done. ये एसिडिक ऑक्साइड और ये आपकी बेसिक ऑक्साइड, क्योंकि बेसिक ऑक्साइड को पानी में डाल रहे हो तो बेस बना रहा है, एसिडिक ऑक्साइड को पानी में डाल रहे हो तो क्या बना रहा है? एसिड बना रहा है। क्या बना रहा है सर जी? एसिड। चलो डन, कोई दिक्कत तो नहीं है, लीजिए इसका स्क्रीनशॉट, ठीक है, डन। अब देखो Na2O with water forms a strong base, whereas Cl2O7 forms strong acid. Cl2O7 <coughs> forms strong acid. Na2O plus water gives NaOH और Cl2O7 plus water gives HClO4. Their basic or acidic nature can be Qualitatively tested with litmus paper. कैसे टेस्ट करते हैं अपन? लिटमस पेपर से। किससे सर जी? लिटमस पेपर से। तो सर जी ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर टेन भी खत्म। मैंने कहा था ना सर इजी है, देखो एक मिनट, हाँ बिल्कुल सर लास्ट चाहिए। तो सर फाइनली आपके classification of element के, classification of element के इंटेक्स्ट क्वेश्चन भी समाप्त कर दिए। क्या कर दिया बेटा? इंटेक्स्ट क्वेश्चंस भी क्लियर हो गए। इंटेक्स्ट क्वेश्चंस भी क्या हो गए हैं? क्लियर हो गए हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं आई है। जल्दी देख के बता दो, मेरे हिसाब से तो कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। अगर हो रही है तो बताओ, फिर अपन समझते कैसी प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत हो रही है आपको। डन, मेरे हिसाब से तो क्लियर है। तो एक बार भैया अब तो लाइक शेयर बनता है, अब तो बनता है ना भाई कि नहीं बनता है? तो एक बार भैया <coughs> फटाफट लाइक शेयर हो जाना चाहिए जल्दी। लाइक शेयर बनता है एक नंबर तरीके से। क्या होता है सर? लाइक शेयर बनता है एक नंबर तरीके से। देख लो एक बार, एक बार देख लो भैया जल्दी। Done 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 done, जल्दी बताओ जल्दी, कोई भी प्रॉब्लम हो तो बताइए, प्रॉब्लम बताइए आपकी प्रॉब्लम, प्रॉब्लम बताइए भैया प्रॉब्लम, हम भी तो देखें क्या प्रॉब्लम है आपकी। डन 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 डन, तेजी में है क्या कोई प्रॉब्लम? नहीं, ठीक है चलिए। तो फाइनली इसको अब अपन करते हैं एंड शानदार तरीके से। बिल्कुल मैंने कहा ही था सर मजा आ जाएगा, एक नंबर बात कह रहा हूं बस, ठीक है बस। हाँ क्योंकि भाई बहुत परेशान करते हो तुम लोग मेरे को। कैसे सर ग्यारहवीं कब, सर बारहवीं कब, सर ncert एग्जाम्पलर कब, सर इंटेक्स कब, सर कोर्स कब, सर फिफ्थ क्लास कब, सर एट्थ क्लास कब। तो मैंने कहा कर लो ना भैया सब्सक्राइब, और कम्युनिटी पोस्ट पे थोड़ा देखो, पता चलेंगी चीजें। हाँ ठीक है, वैसे तो आप लोग ने लाइक शेयर कर ही दिया होगा, लेकिन एक बार और बोलना मेरा फर्ज है, प्लीज थोड़ा सा याद रखिएगा दुआओं में, ठीक है। चलिए ई बुक्स E-Notes ये भी अवेलेबल है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, सिर्फ क्लिक करिए और अपने नोट्स उठा लीजिए, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक नहीं है। हंड्रेड परसेंट फ्री क्वालिटी कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जाता है, बहुत बढ़िया और शानदार तरीके से हाई क्वालिटी एजुकेशन आपको दी जाती है। हमने कहा ठीक है। <coughs> आप सभी जानते हैं Magnet Brains के दो चैनल हैं, एक इंग्लिश मीडियम और एक हिंदी मीडियम। इंग्लिश मीडियम की बात करें तो CBSE और दिल्ली बोर्ड दोनों कवर करवाए जाते हैं। वहीं हिंदी मीडियम की बात करें तो CBSE दिल्ली बोर्ड के साथ Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board clear किए जाते हैं कोई दिक्कत के बिना। और भी है, जरा इधर आओ, वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, जिसमें क्रैश कोर्स के तो क्या ही कहने भैया, मैं बार बार आपको कहता हूं क्रैश कोर्स में तो मजा आ जाएगा सर जी, एकदम धुआंधार मजा आ जाएगा, कोई दिक्कत की बात कहीं से कहीं तक होनी नहीं चाहिए। ठीक है, डन, पक्का, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। आप सभी जानते हैं, अगर आप चाहें तो Magnet Brains की वेबसाइट पर पे भी जाके सारे लेक्चर्स का लुत्फ उठा सकते हैं एट फ्री, सब कुछ प्लेलिस्ट के फॉर्म में जमा हुआ रहेगा, कोई दिक्कत की बात <coughs> सॉरी नहीं है। लेकिन वाईटी पे भी जमा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वाईटी पे भी चलने दीजिए ए वन तरीके से। ठीक है, अच्छा कल यहीं मिलने वाले हैं, कितने बजे सर? अरे भैया इसी वक्त इसी जगह मिलता हूं, सेम टाइम सेम जगह, तो कल यहीं पर आ जाइएगा, आगे देखेंगे क्या होने वाला है। आज नहीं बताऊंगा भैया, सारी पोल आज नहीं खुलेगी, कल पे कल मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye, thank you so much, जय हिंद।